हेलो स्टूडिन्स, मेरा नाम शैलजा गोयल है, मैं गर्मन बिलासा गर्ल्स पीजी कॉलेज बिलासपुर छत्तिसगर में असिस्टिन प्रोफेसर सोशियोलजी हूँ, आज हम जिस टॉपिक पे बात करने वाले हैं, वो बी ए सेकेंड एर के पेपर टू, क्राइमें सोसाइट कि यूनिट फॉर का बहुत ही इंपधेंट टॉपिक है ओपन पृजेन्स, क्या होती है ओपन पृजेन्स आएए देखते हैं, ओपन प्रिजन या खुले बंदीग्री से हम क्या समझते हैं, बेसिकली ओपन प्रिजन्स, प्रिजन्स विदाउट बार्ज हैं, ये ऐसे या कोई दिवारे या कोई ताले नहीं होते ओपन प्रिजन का कंसेप्ट थियोरी ओफ रिफॉर्मेशन जो दंड का सुधारात्मक सध्धानते उससे रेलेटेड है थियोरी ओफ रिफॉर्मेशन में प्रोबेशन और पैरूल के अतिरिक्त खुले बंदीग्रियों की स्थाप थें कि यदि कैदियों को बंद चार दिवारी के अंदर ताले लगी हुई गंदी बैरकों में न रखकर प्रकृति के खुले वातावरण में रखकर उनसे काम लिया जाए तो उनमें अनुशासन उत्तरदायत्व और आत्म विश्वास की भावना पैदा की जा सकती है खुले बंदीग्रे वास्तव में एक ऐसे बंदीग्री हैं जहां पर किसी तरह की सलाखे नहीं होती कोई ताला नहीं होता वो एक खुले हुए शिविर या कैम्प की तरह होता है और इस कैम्प में चारो तरफ कोई दिवार नहीं होती कैदी एक निश्चित स्थान पर काम क पुना क्याम्प में लौट आते हैं और इसके बदले उन्हें उनके किये हुए काम का पारिश्रमिक भी दिया जाता है जिसमें वो चाहें तो आधा उसका अपने परिवार के लिए भेज सकते हैं और आधा उनके लिए सुरक्षित रग दिया जाता है जो उनकी रिहाई के समय उन्हें दे दिया जाता है इस कंसेप्ट की शुरुवात ओपन प्रिजन्स की शुरुवात सबसे पहले स्विजल लैंड में 1891 में की गई थी इसके बाद अमेरिका में 1916 में और फिर इंग्लैंड में 1930 में पहला खुला बंदिगरी स्थापित किया गया इसके बाद अनेक दूसरे देशें में खुले हुए जेलों की सफलता से प्रोत्साहित होकर इसकी संख्या बढ़ाने का प्रयास किया गया खुले बंदिगरी क्या होते हैं एक बर हम इसकी अर्थ और प्रकृति को और समझने का प्रयास करते हैं साधारेंट बंदिग्री का मतलब एक ऐसे स्थान से होता है जो बंद होता है जहां सीख्चों या बार्स के अंदर कैदियों को ताले में बंद करके रखा जाता है और कड़ा पहरा होता है कैदियों को यहां से बाहर निकलने या बाहरी दुनिया को देखने या जेल अधिकारियों की अनुमती के बिना अपने परिवार से मिलने की सुविधा नहीं होती खुले बंदीग्री जबकि वहस्तान है जहां जीवन और प्रशासन खुला हुआ है इसका तातपर है कि खुले बंदीग्री ऐसे शिविर हैं जहां क्यादियों को एक निर्धारी छेत्र के अंदर रहते हुए सामान्य जीवन की सभी सुविधाएं प्राप्त होती है यहां का प्रशासन इसलिए खुला है कि जेलर और दूसरे कर्मचारी जो हैं वो क्यादियों को किसी तरह की यातना नहीं देते बल्कि उनके प्रती सहनुभूती और सहयोग का भाव रखते हैं सहयोग्त राश्चर कॉंग्रिस ने अपराधों को रोकने और अपराधियों के सुधार करने के संदर में खुले बंदीग्रिहों के उपर उसके महत्व को सद्ध करते हुए उसकी प्रकृती को सपष्ट किया है उन्होंने कहा कि यह वह जेल है जिसमें क्यादियों को भागने से रोकने के लिए कोई बहुतिक सावधानी जैसे दिवारें, ताले, सीख्चे और हत्यारबन रक्षक नहीं होते। तथा आत्म अनुशासन और समुख के प्रति उत्तरदायत्व की भावना के आधार पर विशेश व्यवस्था को विक्सित किया जाता है। भारत में सुधारात्मक सेवाओं के केंद्री ब्यूरो, Central Bureau of Correctional Services के अनुसार, खुली जीले अत्वा प्राचीर विहीन, बंदीग्री वेस्ताने जो बंद जेलों की तुलना में कहीं अधिक स्वतंत्र जीवन को महत्व देते हैं, तथा जिसमें क्यादियों के जीवन को इ बढ़ाया जाए, और उनके external environment को change करके, उनमें internal change लाने का, internal transformation लाने का प्रयास किया जाए, तो देखा आपने, ये खुले बंदीग्री का concept है, और इतना ही नहीं, खुले बंदीग्री में कैदी अपने परिवार जनों के साथ भी रह सकते हैं, इस पहल के पीछे, सरकार की म कैदीओं के भग्न परिवार की समस्या, उनके जो परिवार तूट जाते हैं, उनकी समस्या को हल करना, ये इस सरकार की सबसे बड़ी योजना है, खुले बंदीग्री जो हैं, ये एक ऐसे शिविर हैं, जिसमें बंदीओं को अलग-अलग काम में लगाया जाता है, जैसे न इसके अलावा, इनको इसका उदेश ये जो है, वो कैदी को अपने पुनरवास के लिए समुचित सुविधा प्रदान करना है, ये बंदीग्रे इस माननिता पर आधारित है कि अच्छा आचरन करने वाले कैदियों पर जितना अधिक विश्वास किया जाएगा, उनमें उत इसकी वज़े से खुले बंदीग्रहों की स्थापना की गई, खुले बंदीग्री जो है, उनका प्रमुख और पहला उद्देश ये है कारागारों की कैदियों की संख्या को कम करना, जैसा कि हम जानते हैं कि हमारे यांकी जेल्स ओवर्क्राउडेड हैं, यहां पर जेलों में उनकी शमता से अधिक कैदियों का निवास होता है, और इसलिए खुले बंदीग्री एक अच्छा विकल्प है जिससे हमारी जो नॉर्मल जेल्स हैं, उसके कुछ ऐसे कैदि जिनका आचरन अच्छा है और जिनकी सजा कम बची है, उनको जो है दूसरी जगे पे एक खु किया जा सकता है, इससे ओवरक्रावडिंग की जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व होगी, इसके अलावा अनुशासन की प्रेणा, खुले बंदीग्री में केवल उनहीं बंदियों को रखा जाता है जो अनुशासित हों और जिनका व्यभार अच्छा हो, इससे दूसरी कैदियो को भी प्रेणा मिलती है कि उन्हें अपना व्यभार अच्छा रखना चाहिए, आत्म निरभरता का प्रशिक्षिन, कैदियों को खेती, उद्योग और दूसरे तरह के श्रम के लिए प्रशिक्षित करना, ये भी इसका एक उद्देश ये माना जा सकता है, ताकि उनकी रिह लब्द हो जाते हैं, जो उनको पारिश्रमिक मिलता है, जिससे वो आगे अपनी लाइफ में अपना बिजनस स्टार्ट कर सके, फोर्थ पॉइंट है, आत्मसम्मान की भावना का विकास, इस बंदीग्री में, चूंकि कैदियों के उपर विश्वास किया जाता है, तो उनम के अंदर हींता की भावना पाए जाती है, और इतनी हींता की भावना उनके अंदर आ जाती है, कि वो स्वयम पे भी विश्वास नहीं कर पाते, इसके अलावा सारवजनिक कारे के लिए सस्ता श्रम, खुले बंदीग्री के क्यादियों को विबिन सारवजनिक कारे जैसे न पुलना में काफी कम है और इस तरह से अधिक सस्ता और भरोसे मंद श्रम सरकार को प्राप्थ होता है। Sixth Point है, खुले बंदी ग्रहों का एक प्रमुक उद्देश्य कैदियों का पुनरवास करके उन्हें सामानी जीवन व्यतित करने के लिए अफसर प्रदान करना है। इस तरह से जब इन कैदियों को बाहर जाकर के काम करने दिया जाता है तो सुसाइटी का भी इनके प्रती विश्वास धड़ होता है। और बाद में जब अपने रिहाई के बाद ये बाहर निकल करके कहीं काम करना चाहते हैं तो ये खुद भी प्रशिक्षित होते हैं और इसके साथ साथ सुसाइटी के लोग भी इन्हें जादा अच्छे से एकसेप्ट कर पाते हैं। लास्ट पॉइंट है पारसपरिक विश्वास चूकि प्रशासन और क्यादियों के बीच जनरली परंपरागत रूप से अव विश्वास देखने को मिलता है। क्यादी ये मानके चलते हैं कि बंदिग्री के अधिकारी और कर्मचारी उन्हें सामान्य व्यक्ति के रूप मे नहीं देखते हैं जबकि खुले बंदिग्रहों का उद्देश जेल के प्रशासन और क्यादियों के बीच एक पारसपरिक विश्वास और सद्भाव को तुद्साहन देना है। तथा वे अपने कारावस की अवधी का लगबक आधा या कम से कम एक चुताई भाग पूरा कर चुके हों। इसके अलावा क्यादिक शारिरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ होने चाहिए और वो कठिन परिश्रम करने के लिए तैयार होने चाहिए। उनका आचरन हमेशा अच्छा होना चाहिए और उनके प्रति कोई दूसरा अपराधिक मामला किसी नयायरे में विचारा धीन नहीं होना चाहिए। इसके अलावा कार्यागार अधिक्षक द्वारा उनके अच्छे व्यवार की रिपोर्ट दी जानी चाहिए। खुले बंदिग्री में केवल उनहीं कैदियों को रखा जा सकता है जो कुछ विशेश अपराधों के लिए दंडित न किये गए हों। जैसे जाली नोट बनाना या देश दो करना या जगन्ने हत्याएं करना इस तरह के अपराधों में उनकों शामिल नहीं होना चाहिए। जो एक शर्थ या ये कहें बॉंड के द्वारा खुले बंदिग्री के नियमों का पालन करने के लिए तयार हों। और अगर मान दीजिए वो इस खुले बंदिग्री के नियमों का पालन नहीं करते तो इस खुले बंदिग्री में उनके द्वारा व्यतीत किया हुआ समय उनकी सजा का पार्ट नहीं माना जाएगा ध्यान रखिए जनरली ये होता है कि खुले बंदिगरी में जो कैदी जो है अपनी सजा का जितना पॉर्शन वो वहाँ पर रहते हैं उसको उनकी टोटल सजा में से माइनस कर दिया जाता है इस तरह से इन शर्टों को पूरा करने के बाद रत्यक केंदरी जेल से 50-50 कैदियों का चैन किया जाता है और ये चैन कारागार अधिक्षक की रिकमेंडेशन पे होता है सभी केंदरी कारावासों से यह सूची राज्य के बंदीग्री महा निदेशक को भेजी जाती है और बंदीग्री महा निदेशक द्वारा ही चुनाओ समीतियों के सजेशन पे और उनके रिकमेंडेशन के आधार पर खुले बंदीग्री में रखने के लिए कैदियों का फा बंदी पंचायत में ये होता है कि जेल में खुले बंदी ग्री में अच्छा व्यभार करने वाले पांच कैदियों को चुना जाता है और उन्हें डे टूडे लाइफ के अड्मिनिस्टेशन से रिलेटेड काम सौपे जाते हैं जैसे रोल कॉल करना जैसे अटेंडेंस रेजि क्या स्थिति है भारत में खुले बंदी ग्रीहों का इतिहास लगभग 115 साल पुराना है जब यहां पहला खुला बंदी ग्री बंबई में मुंबई प्रेसिडेंसी में सन 1905 में प्रारंप किया गया था लेकिन इसने बहुत सी कटनाईयों का सामना किया और 1910 में ही इसे बं मुशासित कैदियों को खुले बातावर्ण में डखकर उनसे उप्युक्त श्रम करवाया जाये तो उनमें ज़्यादा सुधार लाया जा सकता है लेकिन इसके बावजुद स्वतंतरता तक भारत में कोई भी खुला बंदी ग्री स्थापित नहीं किया जा सका फिर उसके बाद स्वतंतता के बाद उत्तर प्रदेश में जब डॉक्टर संपूर्णा नंध मुख्यमंत्री बने तो उनकी रूची जेलों और जेलों के सुधार की तरफ होने के कारण उन्होंने 1953 में वारण असी के पास चंद्रप्रभा नदी पर बांध बनाने का काम शुरू किया और इसके लिए पहला खुला बंदीग्री स्थापित किया गया जिसे संपूर्णा नंध शिविर का नाम दिया गया इसके बाद 1953-54 में दो अन्य खुले बंदीग्रीओं की स्थापना बांधों का निर्मान करने और नहर खोदने के लिए की गए संद 1954 में जब लखनव में समाच कारे का वार्शिक अधिवेशन एन्वल कॉन्फरेंस ऑफ सोशल वर्क आयोजित किया गया तो उसमें जेल सुधार की दशा में खुले कारागारों की स्थापना पर विशेश जोर दिया गया फिर मिर्जापुर जिले के चुर्क नामक स्थान पर और नैनी ताल के सितार गंज नामक स्थान पर भी दो अन्य संपूर्णा नंध शिविरों का स्थापित किया गया इन सब शिविरों में से वर्तमान में केवल एक सितार गंज वाला संपूर्णानन शिविर ही अस्तित्व में है और बाकी अन्य शिविर जो है उनको स्थागित किया जा चुका है इस तरह से उत्तर प्रदेश में अब केवल एक ही संपूर्णानन शिविर है जो सितार गंच उत्तरा खंड में है ना कि उत्तर प्रदेश में तो इस तरह से अब उत्तर प्रदेश में एक भी खुली जेल नहीं बची है और जो है सितार गंच वाली वो विभाजन के बाद उत्तरा खंड में चली गई है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश के बाद भारत के अन्य दूसरे अनेक राजियों में भी इन शिविरों की व्यवस्था आरंब कर दी गई। 2777 inmates ही यहां पर रह रहे हैं मतलब कुल capacity का केवल 66% ही occupied है। सबसे अधिक खुले बंदीग्री राजस्थान में हैं जिनकी संख्या 31 है। और राजस्थान के सांगा नेर मंडोल, बिछावल, जैटसर, भरतपूर, दुर्गापूर आदी में बहुत से खुले बंदीग्री हैं। और भारत में राजस्थान के सांगा नेर की जेल जो है वो लार्जेस्ट ओपन प्रिजन है। भारत में सेकंड नंबर पे सबसे जादा ओपन प्रिजन्स महराष्ट में हैं जिनकी संख्या 19 है। इसके अलावा दिल्ली की तिहार जेल में भी सेमी प्रिजन का कंसेप्ट फॉलो किया जा रहा है। आपके सामने नैशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के ये लेटिस्ट आकड़े हैं। आप चाहें तो वीडियो को पॉस करके इसका अवलोकन कर सकते हैं। मध्य प्रदेश तता 36 गड़ में खुले बंदी ग्रहों की क्या स्थिति हैं आईए हम ये देखते हैं। भारत के अने राजियों की ही तरह मध्य प्रदेश में भी सन 1957 में आयोजित विभिन राजियों के जेल महा निरिक्षकों द्वारा जो अखिल भारती जेल नियमा विली तियार की गई। उसके बाद यहां पर खुले बंदी ग्रहों का कंसेप्ट स्टार्ट हुआ। जैप्रकाश नारायन के प्रयतनों से जब इस शेत्र में चंबल स्पेशली चंबल के शेत्रों में जब डाकुओं ने आत्मसमर्पन किया तब उन डाकुओं की पहली शर्थी कि उन्हें बंदी ग्रहों में दूसरे कैदियों के साथ ना रखा जाए। दूसरा ये था कि चंबल और बंदेल खंड दो जगों के डाकुओं थे और दोनों के बीच में शेत्री आधार पर कोई सामंजस से नहीं था। इसलिए उन्हें अलग-अलग स्थानों पर रखना अनिवारे था। तो मदिप्रदेश के गुना जिले की मुंगा वली तहसील में पहले से ही खुले बंदी ग्रह स्थापित करने की योजना थी और यहीं पर ही आत्मसमर्पन करने वाले डाकुओं में से एक शेत्र के डाकुओं को रखा गया। और दूसरे शेत्र के लिए पन्ना से आठ किलोमेटर दूर लक्षमी पूर नामक स्थान पर बंदी ग्रह की स्थापना की गई। इन दोनों बंदी ग्रहों के निर्मान का कारिर सन 1976 तक कंप्लीट कर लिया गया। आईए अब हम देखते हैं चतिसगर में बंदी ग्रहों की क्या स्थिती थी। चतिसगर शेत्र में सबसे पहली खुली जेल बस्तर के जगदलपुर में स्थापित की गई थी। उस समय चतिसगर मत्यप्रदेश का ही भाग था। लेकिन इन जेलों में केवल आदिवासी क्यादियों को ही रखा जाताथा और वो भी लंबी अबधी की सजा पाने वाले। हमारे यहां प्रदेश में इन खुली जेलों को जन जीवन शिवर के नाम से जाना जाता था। और इन शिवरों में रखे जाने वाले क्यादियों के लिए कुछ शर्तें थी जिसको पूरा करना बहुत इंपॉर्टन था, उन शर्तों में पहली थी कि केवल वही क्यादी रखे जा सकते हैं जिनें आजीवन कारावास का दंडो, दूसरा इनका आचलन जेल में अच्छा रह हो, तीसरा ये शारिरिक रूप से स्वस्त हों और पचास वर्ष की आयू से अधिक्ये ना हों, चौथा, साथ वर्ष की सजा पूरी कर चुके हों और कम से कम एक बार पैरोल का लाब उठा कर स्वेच्छा से पुना जेल में वापस आ गए हों, पांच्वा, जो बंदी कठि और एक में ही इन जन जीवन शिविरों को स्थागित करना पड़ा, इसलिए वर्तमान में चतिसगर में कोई भी खुली जेल नहीं है, लेकिन सरकार ने बेमेत्रा तथा सिमगा के बीच चतिसगर की पहली खुली जेल को पस्तावित किया है, जो लगभग 25 एकड की एरिया मे स्प्रेड होगी और इसमें लगभग 200 बंदियों को रखने की व्यवस्ता होगी, आईए अब हम चलकर देखते हैं, खुले बंदी ग्रहों का महत्व क्या है और इनकी समझ से आये क्या है, दंड के सुधारात्मक सिध्धान पर आधारित खुले बंदी ग्रह, जो हैं, वो खुले बंदी ग्रहों में क्यादी अपने आपको समाच से पूरा तरह कटा हुआ नहीं समझते, बलकि वे फिर से समाच का एक अभिन अंग अपने आपको महसूस करते हैं, क्यादियों के बीच में परंपरागत जो जेले होती हैं, वहां मन मुटाओ और संघर्ष की घटना होती रहती हैं, लेकिन खुले बंदी ग्रहों में ये घटनाएं, इनकी संख्या बहुत कम हैं, धीरे धीरे खुले कारागारों में रहने वाले जो बंदी हैं, वो धीरे धीरे आत्म निर्भरता और आत्म सम्मान का अनुभाव करने के कारण अधिर, responsible या उत्तरदाई बनन वे अच्छिक रूप से सीमा के बाहर नहीं निकलते, ये उनकी responsibility की भावना का ही प्रतीक है, खुले बंदीगरी में शारीरिक श्रम क्रिशी और उद्योग का प्रशिक्षन जो है, वो भी क्यादियों की बहुत help करता है, जब वो क्यादियों का पुनरवास होता है, और जाना नहीं चाते, इसके बाद इस तरह के बंदीगरीहों का एक और फाइदा ये है कि यहाँ रख रखाओ की लागत बहुत कम आती है, जो जनरल जो हमारे जेल्स हैं, वहाँ पर काफी जादा maintenance कॉस्ट आता है, पर यहाँ पर इस चीज की कमी होती है, और साधारंटा जित की open prison के बीच में comparison किया गया है, आप चाहें तो इनकी जो cost है, maintenance cost, उसका comparative study को आप वीडियो को pause करके देख सकते हैं, यह जो comparison है, यह the open prison of Rajasthan report 2017 के अनुसार है, इसके अलावा, इसकी अगर हम खुले जेलों की दोशों को या समस्याओं के बारे में अगर विचार करें, तो यह पता चलता है कि जादतर समस्या इस व्यवस्था से नहीं है, बलकि दोश्पून प्रशासन और राजनातिक अधार पर क्यादियों को चैयन करने की समस्या ज काम करने के बदले में मिलना वाला परिश्रमिक काफी कम होता है, और अधिकांश कैदी अपने आपको एक अपमान जनक स्थती में महसूस करते हैं, जादतर यह देखा जाता है कि कैदियों के साथ बंधुआ श्रमिकों जैसा व्यवहार किया जाता है, और इस तरह से अगर व्यवहार किया जाए, तो इन जेलों को स्थापित करने की जो मूल भावना है, उसके पीछे जो मूल उद्देश है, वो ही खतम हो जाता है, आरंब में खुले बंधी ग्रिहों में कैदियों का व्यवहार तुलनात्मक रूप से अनुशासित था, लेकिन समय बीटने के प्रक्रिया भी काफी दोश्पून है, बहुत से कैदियों का चुनाव राजनेतिक दबाओ के आधार पर किया जाता है, इन बंधी ग्रिहों में कैदियों को अपने परिवारिक सदस्यों और मित्रों से मिलने की अधिक अवसर मिलने के कारण, अप्राधी प्रवृति के लो की वर्तमान सिति का मुल्यांकन करें तो देखा जाए तो इसके उद्देश्यों की प्राप्ती में ये बहुत सफल नहीं रह सका है। इसके पीछे जो प्रमुख कारण है उसमें खुले बंदी ग्रहों में कैदियों को मिलने वाले विशेश लाव हैं। जिन कैदियों को जित जल्दी ही अपनी सजा को पूरा कर लेते हैं इसके अलावर जो बंदी सिफारिश या दबाओ के आधार पर इन शिविरों में आते हैं उनका व्यभार अधिक अनुशासित नहीं होता इस तरह से शिविरों का प्रशासन कमजोर बढ़ जाता है तीसरा कारण शिविरों के अध कुछी त्रूप से पूरा नहीं किया जाता और समय समय पर इन क्यादियों के बीच संघर्ष की घटनाएं भी सामने आ रही हैं तो यह सारे रीजन्स है जिसके वज़े से 36 गड़ में तो अभी शुरवात नहीं हुए लेकिन पुराना बंदीग्री जो है उसकी असफलता का ये कारण है और मध्यप्रदेश में भी तथा भारत के दूसरी जगहों में भी इन शुविरों की असफलता का ये एक कारण रहा है अब हम बात करते हैं कि इन बंदीग्रहों में ऐसा क्या किया जा सकता है जिससे इनके लिए ये सफल हो सकें सफलता के लिए कुछ सुझाओ यहाँ पर हम इसके उपर चर्चा करते हैं सबसे पहले तो कैदियों के चुनाव की प्रक्रिया पूरे भारत में एक समान होनी चाहिए बंदीग्रह में प्रवेश के नियम इस तरह के होने चाहिए कि कैदियों के साथ किसी तरह का भेदभाव न किया जा सके इसके अलावा बंदियों का चुनाव करने में राजनेतिक दबाव या सरकारी भ्रष्चाचार को रोका जाए उनके सही माइने में गुण अवगुण को देखकर किसी नयाईक संस्था द्वारा अंतिम रूप से निर्णे लेना चाहिए नयाईले को यह अधिकार होना चाहिए कि कैदियों की मानसिक स्थिती और उनके द्वारा अपराद किये जाने की प्रकृती जो अपराद किये गए उस अपराद की प्रकृती के आधार पर किसी विशेश अपरादी को लंबी अवधी की सजा देते समय निर्णे में यह भी लिखा जाना चाहिए कि कितने समय की निश्यत अवधी तक आपरादी का विवार ठीक अगर रहता है तो उसे किस तरह खुली जेल में रखा जाए इससे खुले बंदिग्री के लिए कैदियों के चैन की प्रकृता हो जाएगी इसका मतलब यह है कि जब उनको सजा मिलने का उसी समय ये निर्ने किया जाए कि अगर इनका विवार अच्छा रहता है तो इतने सालों की सजा मिलने के बाद उनको किसी खुले बंदिग्री में शिफ्ट किया जा सकता है और इस तरह का नियम समाप्त होना चाहिए कि कोई क्यादि जितने दिन खुली जेल में कारे करेग खुले बंदिग्रहों में प्रत्यैक बंदि को दिया जाने वाला कार्य, उसकी शारिक और मानसिक शमता एवम उसकी रूची के अनुस्सार होना चाहिए खुले बंदीग्री में कैदियों को अपने काम के बदले मिलने वाला पारिश्रमिक बाजार दर्से आधे से कम नहीं होना चाहिए अगर ये होता है तब ही उनके पुनरवास की समुचित व्यवस्था की जा सकती है इसके अलावा शारिक रूप से दंडित करने पर आनशिक प्रतिबंध होना चाहिए और यदि खुले बंदीग्री के कैदियों का व्यवार अनुशासित ना हो तो शारिक दंड की जगे पे उन्हें अपने मूल कारागार में वापस भेजना अधिक उप्यूक्त है इससे वो स्वयम ही अनुशासित रहेंगे इस तरह से देखा जाए तो वास्तों में दंड का उद्देश्य सामाजिक जीवत को अधिक सुरक्षित बनाना और अपराधी के मन में यह भाव पैदा करना कि उसने गलत आच्रण किया है और इस तरह से खुले बंदी ग्रहों की स्थापना भारत में एक बहुत ही अच्छी पहल है और अगर इसे सही तरीके से लागू किया जाए इसके प्रिशासनिक और राजनैतिक दोशों को दूर किया जाए तो यह सुधारात्मक दंड के सिध्धान की एक बहुत ही अच्छी व्यवस्था साबित हो सकती है तो फ्रिंस ये था हमारा आज का टॉपिक खुली जेलों के बारे में आज हमने देखा कि खुली जेले क्या होती है इसके पूरे कंसेप्ट को समझा और साथ ही हमने ये देखा कि भारत में खुली जेलों की क्या स्थिती है इसके साथ ही दोस्तों मैंने यहां पर आपके साथ में कुछ यूट्यूब के लिंक्स शेयर किये हैं इसमें एक्सपर्ट के द्वारा खुली जेलों के बारे में डीटेल में बताया गया है और एक दो डॉक्यमेंटरीज भी हैं अगर आप इसके बारे में डीटेल में और जानना चाहते हैं तो आप इन लिंक्स को फॉलो कर सकते हैं I hope आपको आज का ये वीडियो लेक्चर पसंद आया होगा समझ जाया होगा इसके साथ ही हम फिर अगले लेक्चर में मिलते हैं Thank you